क्या आप जानते हैं कि आस्ट्रेलियाई सरकार ने एक असफल विज़ा कारेक्टर टेस्ट बिल को पार्लिमेंटरी में फिर से पेश किया है। Brain Drain Consultants की ओर से हमारे Immigration Information और News Channel A-Z Immigration Updates में आपका हार्दिक स्वागत है। Federal Administration Character Test को कड़ा करने के लिए एक बिल पेश कर रहा है, जिस पर फिर से पार्लिमेंट में बहस होगी। प्रधान मंतरी स्कॉट मौरिसन ने Sydney Radio Station 2, GB से कहा कि देश के Immigration कानूनों में एक बुनियादी खामी को बंद किया जाना चाहिए। कानून को सुधारा जाना चाहिए और इसे मौडिफाई किया जाना चाहिए। वे पिछले चुनाव के दौरान किये गए अपराधों के लिए 4,000 लोगों को वीजा पर पहले ही निकाल चुके हैं और 10,000 जब वे पहली बार सत्ता में आये थे, उनके द्वारा किये गए अपराधों के लिए और फिर Character Test Requirements के लिए। जब वे Immigration Minister थे तो उन्होंने उनमें से कई पर हस्ताक्षर किये। लेकिन जजजर्स ऐसे वाक्य दे रहे हैं जो लोगों को इससे बचने में सक्षम बनाते हैं और उन्हें एक Objective Test की जरूरत होती है। प्रपोजल में नॉन सिटिजन्स के वीजा कैंसलेशन करने का प्रोविशन होगा अगर उन्हें वाइलेंट अपराधों के लिए दोशी ठहराया जाता है लेकिन 12 महीने से कम जेल की सजा सुनाई जाती है। उपजिशन सवाल कर रहा है कि क्या बदलाव जरूरी है। Labor Senator Murray का कहना है कि यह साफ नहीं है कि Immigration Minister को किन additional powers की जरूरत है। Immigration Minister के पास पहले से ही वे powers हैं जो वो कहते हैं कि उन्हें इस कानून के जरीये जरूरत है। उसके पास पहले से ही गंभीर criminals को deport करने की शक्तियां हैं। वास्तव में उन्होंने हाल ही में कुल कलस्टर, गडबट के बाद दिखाया कि उनके पास नोवाग जॉगविक को डिपोर्ट करने की पावर है. अगर सरकार के पास नोवाग जॉगविक को डिपोर्ट करने की पावर है, तो सर्टनली उस तरह के गंभीर अपराधियों को ड जरूर दें और हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ बैल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद एक और वीडियो के साथ आप से फिर मुलाकात होगी अगर आपको किसी और म कॉंसलिंग सेशन बुक कर सकते हैं